नमस्कार मित्रू धर्मा इत्यास रहस्य चनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गणेस उत्सव इस सुभ मूरत के बारे में घर पर गणपती की स्थापना केसे करें और विशर्जन का समय और मंत्र के बारे में अगर आप भी इस चतुर्थी पर गणपती बापा को लाने की सोच रहे हो तो यहां जाने स्थापन का सुभ मूरत के बारे में क्योंकि मित्रो गणेस उत्सव को भारत में सभी जगव बड़ी दुमधाम से मनाया जाता है दस दिन तक चलने वाला इस परव में गणपती बापा की हर तरह के को लगाए जाते हैं इसी दिन गणपती बापा की खास पूजा अर्चना की जाती है इस साल गणेस चतुर्थी का 800 10 सुभ मूरत से शुरू होगा इस दिन लोग अपने घर में गणपती की स्थापना करते हैं ऐसे में अगर आप इस चतुर्थी पर गणपती बापा को लान और मित्रो अगर आप भी बगवान गणेश के परमभक्त हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजीगा साथी कोमेंड में लिख दीजीगा जय गणेश तो मित्रो सबसे पहली बाद आपको बता दें गणपती की स्थापना और सुब मुरत के बारे में दस सितंबर 2021 सुक्रवार को गणेश चतुरती परवा है इसी दिन अगर आप भी सुब मुरत में गणपती की स्थापना करते हो तो ये आपके लिए काफी फलदाएक होगा बता दें कि पुजा का सुब मुरत दो पर 12 बचकर 17 मिनिश चले कर रात 10 बजे तक रहेगा तो ऐसे में आप 10 सितंबर को 12 बच के बाद कभी भी गणपती की स्थापना और पुजा आदी कर सकते हैं मित्रो इस साल अनन्द चतुरती 19 सितंबर 2021 को मनाई जाएगी इसी दिन गणपती को विदाई की जाती है इस साल चतुरती इथी 19 सितंबर से सुरू होकर 20 सितंबर तक रहेगी इसमें गणपती गणपती की जाता है अथाद गणपती का उत्सव दस दिन के बाद अनन्द चतुरती के दिन समापत होता है और यहाँ दिन गणेस विसरजन के नाम से जाना जाता है अनन्द चतुरदसी के दिन स्रदालू जन बड़े ही दूमधाम से साथ सड़कों पर जुलूस निकालते हुए बगवान गणेस की प्रतिमा को सरोवर जिल नदी इत्यादी में विसरजन करते हैं इस साल गणेस चतुरदी उत्सव 10 सितंबर के सुरू हो रहा है तो मित्रों अब आपको बता दे हैं गणेस चतुरदी पुजा मूरत के बारे में मधियान गणेस पुजा मूरत 11 बचकर 3 मिनिट से लेकर 1 बचकर 33 मिनिट से सूब मूरत है मित्रों कहते हैं कि भगवान गणेस की पूजा स्वच आसन पर बेटकर सबसे पेले गणपती को पंचा मुरुच से स्नान करवाई हैं। माना जाता है कि ऐसा करने से गणपती परिवार के सभी विगना दूर करते हैं और सभी मनुकामना पूर्ण करते हैं।